अस्सलाम वालेकुम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज की वीडियो में हम देखेंगे कि फ़र्द से लेकर पूरी TV INDUSTRY ने Zakir naik साहब की बेइज्जती की है, मीम्स बनाई गई हैं, मजाक उड़ाया गया है और क्या क्या ilzamat लगाए गए हैं, ये आज की वीडियो में हम देखेंगे। उलमा को किसी सूरत में डिसग्रेस करने की जो है वो इजाज़त हमारा रिलीजन नहीं देता है, क्योंकि उलमा जो है वो अल्लाह ताला की बात कर रहे होते हैं। तो इसको अल्लाह ताला कुरान पाक में कहते हैं कि अगर किसी को आप जो मेरी बात कर रहा हो, और ये कॉमन सेंस की बात है, लॉजिकल बात है कि अगर कोई किसी की भी बात कर रहा हो और आप कहते हो कि उसने क्या बात कर दी, ये ये उसने क्या कह दिया, तो किसकी बेइज्जती की? उस बात करने वाले की की। तो अस्तगफिरुल्लाह, नौज़ बिल्लाह, ये तो बात जो है वो अल्लाह ताला तक जा पहुंचती है। स्कॉलर्स की इंतहाई जो उलमाए हक है उनकी हमें रिस्पेक्ट करनी चाहिए। Iqrar ul hassan ने कहा, ये video देखें फिर मैं आपसे बात करती हूँ,
कि Dr zakir naik अगर 20 मिनट तक किसी भी खातून को मेकअप में देखते हैं टेलीविजन के ऊपर, वो कोई ड्रामा नहीं कर रही, वो कोई फिल्म नहीं कर रही, वो नाच नहीं रही, वो गा नहीं रही, उसने कोई बेहुदा लिबास नहीं पहन रखा, एक न्यूज एंकर जो एक मुनासिब कपड़ों के अंदर होती हैं, उन्हें देखकर इसका मतलब है Dr zakir naik के जहन में गंदे ख्यालात पैदा होते हैं। Dr zakir naik के जहन में गंदे ख्यालात पैदा होते हैं, उनके जहन में हलचल होती है। तभी वो कह रहे हैं कि अगर नहीं होती तो इसका मतलब है कि वो एबनॉर्मल है कोई आदमी। तो ये फर्ज नहीं कर लेना चाहिए कि सबके जहन में गंदा ख्याल पैदा होता होगा।
और ये कह रही हैं कि पीआईए ने Zakir naik के साथ बहुत बुरा शर्मनाक सलूक किया, do it again, यानी दोबारा किया जाए। ये साहिबा कहती हैं कि जो ज़हनी तौर पर मुर्दा लोग हैं वो डॉक्टर ज़ाकिर को डिफेंड कर रहे हैं। स्टेट को किसी रिस्पॉन्सिबल इंसान को बुलाना चाहिए, यानी Dr zakir naik की इनकी नज़र में कोई अहमियत और वक़्त ही नहीं है। कह रही हैं ये तो रॉन्ग नंबर है। और ये इंतहाई हकारत से कह रही हैं कि इनको स्टेट ऑफ गेस्ट बनाने का किसने सोचा। सबसे ख़तरनाक बात और तशवीशनाक बात यह है कि हम बहैसियत पाकिस्तानी कौम उस दौर की तरफ बढ़ रहे हैं जो हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का दौर था, जिन लोगों पर अल्लाह को गुस्सा था कि वो अंबिया अलैहिस्सलाम को कत्ल ही कर डालते थे। यानी हक बात अगर कोई कहता था तो वो इतने उसके पीछे पड़ जाते थे कि इसने सही बात की ही क्यों है।
तो हम उस सिमत में जा रहे हैं। यानी जब हम उल्मा का मजाक उड़ाना शुरू करते हैं, मीम्स बनानी शुरू करते हैं, उनको डिस्ग्रेस करना शुरू करते हैं, तो ये इब्तदा होती है और इंतहा वहां तक जाती है। जब कहा गया कि डाकू को फांसी चढ़ाई जाए या हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को, तो सब ने एक जुबान होकर कहा हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को। वो इतने अंधे हो चुके थे, इतने हक से नफरत हो चुकी थी उन्हें, सच्चे इंसानों से इतनी नफरत हो चुकी थी उन्हें। तो सो हमें सोचना है कि हम किस जानिब बढ़ रहे हैं। अपनी आखिरत बचाने के लिए इन सब लोगों को माफी मांगनी चाहिए Zakir naik से, और स्पेशली Iqrar ul hassan को। इतनी उनकी फैन फॉलोइंग है और कितने ज्यादा लोगों के अंदर उन्होंने Zakir naik को डिस्ग्रेस किया है कि उनके दिमाग में गंदे ख्यालात आते हैं। अस्तगफिरुल्लाह अजीम, सिर्फ उनके, सिर्फ डॉक्टर जाकिर, वो कहते हैं कि अगर सिर्फ डॉक्टर Zakir naik के दिमाग में ख्यालात आते हैं, आम लोगों के नहीं आते हैं।
मुमकिन है डॉक्टर Zakir naik के बरअक्स बहुत सारे लोग ऐसे होते हों कि जो खबरों पर फोकस कर रहे होते हैं।
आप ये तस्वीर देखें जरा न्यूज़ कास्टर की, अगर इसको देखकर हलचल नहीं होती है तो न्यूज़ कास्टर्स के भी कोई इतने अच्छे लिबास नहीं होता है। और फिर डॉक्टर Zakir naik साहब तो एक सब लोगों की बात कर रहे थे। पूरी TV INDUSTRY को डॉक्टर Zakir naik से माफ़ी मांगनी चाहिए। आप अपनी दुआओं में मुझे याद रखें, मैं आप लोगों को अपनी दुआओं में याद रखूंगी। फ़ी अमानिल्लाह।